अस्सलामुअलैकुम, welcome to my channel Indian Muslim mom passion. कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश व आबाद होंगे। तो आज मैं कोई व्लॉग लेकर नहीं आई हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, क्योंकि एक व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि मेरा बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है। तो उसमें जो है ना बहुत सारे कमेंट मुझे ये आए थे कि हमारा भी हेयर फॉल हो रहा है, अगर आप जो है ना इस ऑयल को यूज़ कर रहे हो तो इसके बाद हमें इसका रिव्यू बता देना। तो सबसे पहले मैं ये बता दूँ, ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, कोई मैं प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आप लोगों को ही पता होनी चाहिए। मैंने सोचा कि चलो एक वीडियो बना देते हैं और आप लोगों को बता देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर आप जो है ना बेजान रूखे दो मुँह बालों से अगर परेशान हैं तो आज के वीडियो को आप फुल वॉच कीजिएगा, सारी बातों को मेरे ध्यान से सुनिएगा और उन रेमेडीज़ को आप फॉलो कीजिएगा तो आपके बाल भी बहुत ही स्मूथ, शाइनी और अच्छे से ग्रो करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं अपना जो है ना post pregnancy hair care routine share कर रही हूँ, क्योंकि आफ्टर प्रेगनेंसी जब आपको बेबी हो जाता है तो आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि आप अपने बालों का भी ध्यान दें, अपने आप के ऊपर ध्यान दें। तो मेरा भी ऐसे ही चल रहा था, सिक्स मंथ तक जो है ना मैं बिल्कुल भी अपने ऊपर एक रुपये का भी ध्यान नहीं रख पाई। लेकिन आफ्टर सिक्स मंथ जब आपका बेबी थोड़ा सा बड़ा होता है ना, तब आप सोचते हो कि अब हम क्या करें, क्योंकि हमारा बेबी भी उठ गया। बेटा जो कुछ ला के जो बेटा है जो कुछ ला के बेडरूम में जो जल्दी बात मत करो, सिर्फ चलो। तो ऐसे होता है, हम कुछ करने बैठते हैं तो हमारे जो बच्चे हैं ना वो उठ जाते हैं। तो मैं उन्हें जो है ना चुप कराती हूँ, उसके बाद मैं आपसे बात करती हूँ। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि मेरे साथ क्या प्रॉब्लम हो रही थी। एक्चुअली मेरे साथ प्रॉब्लम ये हो रही थी कि बहुत ज़्यादा ना मेरा हेयर फॉल हो रहा था और मेरे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए थे और बिल्कुल मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं अपने बालों की केयर करूं। लेकिन आफ्टर सिक्स मंथ मैंने सबसे पहले अपना काम ये किया है कि पहले तो मैंने अपने बाल कट करवा लिए, क्योंकि मेरे पास जो है ना टाइम नहीं होता था। कभी मैं जो है ना एक दिन ऐसे निकलता था कि कभी मैं कंघी भी नहीं करती थी और रात को सोते वक्त मैं जब ऑयलिंग करने बैठती ना तब मुझे एहसास होता कि मेरे बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, क्योंकि दिन में जो है ना चालीस मरतबा अपने बालों में कंघी करना ज़रूरी है। उससे ये होता है कि हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है वो अच्छे से होता है और हेयर फॉल नहीं होता है, हेयर ग्रोथ अच्छे से होता है। लेकिन जब आप बिल्कुल ध्यान नहीं दोगे अपने ऊपर, बिल्कुल कंघी नहीं करोगे तो जो है ना आपका हेयर फॉल तो होना तय है। तो मेरे साथ ऐसे ही हो रहा था, मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं अपने ऊपर ध्यान दूँ। तो उसके बाद जो है ना सबसे पहले मैंने काम ये किया कि मैंने अपने बालों को ना शॉर्ट करवा लिया, थोड़े से मैंने ना कम ही रखे हैं अपने बाल। मैंने आपको बताया था एक ब्लॉग में मैंने बाल कट करवा लिए हैं। आफ्टर बाल कट करवाने के बाद सबसे पहले मैंने ये किया कि मैंने एक अपना हेयर पैक बनाया, हेना का हेयर पैक बनाया, उसको मैंने अप्लाई किया और उस हेना हेयर पैक के बाद जो है ना बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट मुझे मिला। और उससे पहले जो है ना मैंने एक काम स्टार्ट किया था, पहले जो है मैं बहुत कम ऑयलिंग करती थी, लेकिन आफ्टर मतलब जब मेरे बाल ज़्यादा झड़ना स्टार्ट हुए तो सबसे ज़्यादा मैंने ध्यान दिया था ऑयलिंग के ऊपर और मैं जो है ना अभी वीक में तीन से चार मरतबा ऑयलिंग करती हूँ और जब भी मैं ऑयल लगाती हूँ बाल पर, उसके बाद मैं जो है ना उसको नेक्स्ट डे धो लेती हूँ। तो मैं ये वाला शीशा का ऑयल यूज़ कर रही थी, मैंने आपको बताया था एक व्लॉग में। तो इसके बाद जो है ना मेरा जो हेयर फॉल है ना वो कम हो गया है और हेयर ग्रोथ भी स्टार्ट हो गया है। अगर आपके पास शीशा ऑयल नहीं है या फिर आप इस ऑयल को यूज़ नहीं करना चाहते हो तो आप एक और काम कर सकते हो। आप जो है ना करी लीव्स के ऑयल को यूज़ कर सकते हो। करी लीव्स को जो है ना आपको पैराशूट ऑयल में बॉईल करना है, अच्छे से उसको पकाना है, उसके बाद स्ट्रेन करके उसको यूज़ कीजिएगा। उससे भी जो है ना बहुत ही अच्छे रिजल्ट आते हैं, हेयर ग्रोथ अच्छे से होता है और हेयर फॉल भी नहीं होता। तो अगर आप शीशा ऑयल यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। और मैं इधर उधर इसलिए देख रही हूँ क्योंकि मुझे ना जुहेब की आवाज़ आ रही है। तो मैंने आपको बताया कि मैंने जो है ना हेना पैक लगाया है और हेना पैक जो है ना आपके बालों को ड्राई करता है। अगर आपको जो है ना शाइनी बाल चाहिए और आपको बाल सॉफ्ट चाहिए तो आपको उसमें जो इंग्रेडिएंट मैंने ऐड किए थे उसको आपको ऐड करना होगा। उससे आपके बाल जो है ना बहुत ज़्यादा सिल्की और शाइनी हो जाएँगे और आपको जो है ना हेना लगाने के बाद जो ड्राइनेस की प्रॉब्लम होती है ना बालों में वो नहीं होगी। अगर आपने जो ना वो वीडियो नहीं देखा है तो इंशाल्लाह मैं आई बटन में लगा दूँगी, आप वहाँ से चेक कीजिएगा कि किस तरह से मैंने हेना पैक बनाया है। और अगर आपके जो है ना वाइट बाल हैं तो आप जो है होल नाइट उसको लगाकर सो जाइएगा तो भी आपके वाइट बाल कम होंगे। वैसे तो जो है ना वाइट बाल होने की अभी कोई उम्र नहीं है, आजकल तो जो है ना चौदह साल के बारह साल के बच्चे को भी जो है ना सफ़ेद बाल की प्रॉब्लम हो रही है। तो अभी जो है ना आजकल ऐसे ही चल रहा है क्योंकि हम लोगों की जो खान पान है, हम लोगों की हम लोगों की जो ग़िज़ा है वो बहुत ज़्यादा मिलावटी होने की वजह से ये सब चीज़ें होती हैं। तो इसलिए हम लोगों को अपने ऊपर ध्यान देना थोड़ा सा ज़रूरी हो गया है। और और हम लेडीज़ जो है ना कामों में अपने आप पर ध्यान नहीं देती हैं, जिसकी वजह से जो है ना हमारे बालों की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है और औरत के लिए जो है ना बाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए जो है ना आप हर फिफ्टीन डेज़ में, ट्वेंटी डेज़ में, महीने में एक मरतबा हेना का पैक लगाइए, ऑयलिंग अच्छे से कीजिए, उसके बाद जो है ना हेड को वॉश कीजिए। और एक और बात मैं आपको बताऊं, जब भी आप शैम्पू करते हो उसके बाद आपको कंडीशनर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इससे बाल सॉफ्ट होते हैं और उसमें जो है जो बालों में गुच्छा होता है ना वो नहीं होता है। तो इसलिए आप ध्यान दीजिएगा, जब भी आप शैम्पू करो तो कंडीशनर ज़रूर लगाइएगा। तो एक और मैं आपको पैक बताऊंगी, इसको आपको जो है ना हर फिफ्टीन डेज़ में लगाना है। मैं आपको आगे जो है ना उसकी वीडियो ऐड कर दूंगी। अगर आप उसको यूज़ करोगे ना तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि मुझे भी उसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है, तो आपको भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपके बेजान, दो मुँहे, सारे जो प्रॉब्लम है ना बालों से रिलेटेड सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो मेरा जो है ना Post Pregnancy जो मेरा हेयर केयर रूटीन है ये मेरा महीना भर से स्टार्ट है। मैं आपको डेमो नहीं दिखा सकती, लेकिन माशाल्लाह से अब मेरे बाल सॉफ्ट हो गए हैं, शाइनी हो गए हैं और जो बालों में से जान चली गई थी ना, जान वापस आ गई है, ऐसे मैं बोलूँगी, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। I hope कि ये वीडियो जो है ना आपके लिए हेल्पफुल साबित हो।
तो अगर आपको थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और दुआ में याद रखिएगा। तो चलिए मैं आपको जो है ना नेक्स्ट स्टेप दिखाती हूँ कि हमको जो है ना कौन सा पैक लगाना है एवरी फिफ्टीन डेज़ जिससे हमारे बालों में और अच्छी शाइन आए और बाल हमारे मजबूत हो और हेयर ग्रोथ हो। तो चलिए वो पैक को हम देख लेते हैं।
तो चलिए देख लेते हैं हम इस हेयर मास्क को किस तरह से बनाते हैं। आप इसको हेयर मास्क बोलिए या फिर हेयर पैक बोलिए। तो यहाँ पर मैंने एक अंडा लिया है और ये टू टीस्पून कैस्टर ऑयल है और यहाँ पर है हनी। वन टीस्पून हमें इसमें हनी लेना है। तो चलिए हम अंडे को तोड़ लेते हैं। मैं आपको यहाँ पर ना अंडा तोड़ने की टेक्निक बता रही हूँ, क्योंकि बहुत से लोगों को एग वाइट और एग योक अलग करने में थोड़ी सी तकलीफ़ होती है। अगर आप चाहें तो पूरा अंडा इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अगर आपको स्मेल पसंद नहीं है तो आप सिर्फ एग वाइट का इस्तेमाल कर सकते हैं योक को इस तरह से निकाल करके। पहले ही मैंने बताया है आपको केक की रेसिपी में कि किस तरह से अंडे को निकालना है। बस दो शेल शेल्स में जो है ना अंडे को हमें इस तरह से उलट पुलट कर देना है तो एग वाइट अलग हो जाएगी और एग योक अलग हो जाएगा। तो इसको मैं साइड में कर लेती हूँ अगर मुझे इसको नहीं डालना है तो, लेकिन वो मैं पूरे अंडे का इस्तेमाल कर रही हूँ इसलिए मैं इसमें ये भी ऐड कर दूँगी। ये सिर्फ आपको बताने के लिए था। तो चलिए इसको हम ऐड कर लेते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये जो कैस्टर ऑयल है, टू टीस्पून हम इसमें कैस्टर ऑयल डालेंगे और वन टीस्पून हम इसमें हनी डाल देंगे। और ये हेयर मास्क बहुत ही अच्छा है, ये हमारे बालों को केराटिन ट्रीटमेंट देता है। जो महंगे केराटिन ट्रीटमेंट हम सैलून वगैरह में लेते हैं वो हमें घर पर ही मिल जाएगा बहुत ही सस्ते में, यानी कि टेन रुपीज़ में हमें घर पे मिल जाता है। तो ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है, तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने वन टीस्पून हनी ले लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो हाथों से इसको अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप ब्रश की मदद से भी अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा तरीक़ा यही होगा कि आप इसको जो है ना हाथ से अप्लाई कीजिए। और इसको हमें जो है बालों के स्कैल्प पर लगाना है, पूरे बालों पर नहीं लगाना है, सिर्फ जड़ों में हमें इसको लगाना है। और बस हमें दो से तीन मिनट के लिए थोड़ी सी हल्की सी मसाज करना है। उसके बाद हमें इसको एक से दो घंटा के लिए या फिर जब तक कि ये सूख नहीं जाता तब तक कि हमें इसको छोड़ना है। उसके बाद कोई भी अच्छे शैम्पू से हमें वॉश कर लेना है। और आप जो है ना इसकी स्मेल की टेंशन मत लीजिए, आप थोड़ा सा गर्म पानी इस्तेमाल कीजिएगा हेड वॉश करने के लिए और अच्छा शैम्पू यूज़ कीजिएगा तो इसकी स्मेल भी चली जाएगी। तो ये देखिए मैंने इसको जो है ना अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसको अप्लाई कर लेंगे अपने स्कैल्प पर। तो ये था मेरा आज का post pregnancy hair care routine. I hope कि आपको मेरा आज का ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। तो चलिए आज के वीडियो को मैं यहीं पर एंड करती हूँ, लेकिन मैं आपको नहीं दिखाऊंगी कि किस तरह से इसको मैंने लगाया है। तो चलिए मैं इसको अप्लाई कर लेती हूँ, उसके बाद मैं इसको वॉश कर लूँगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।